नमस्कार दोस्तों, Bharat ek soch देख रहे हैं आप। दोस्तों, मायावती लोकसभा चुनाव में पूरी ताकत झोंकने की तैयारी कर रही हैं। आखिर क्या है प्लान बीएसपी सुप्रीमो मायावती का? किस दिन और किस तारीख को यूपी में आ, मायावती जमीन पर उतरने जा रही हैं? वो कौन सा नया नारा है जो कि बीएसपी का जो नया नारा है मायावती उसे पूरे जोर शोर से इस चुनाव में उठाने जा रही हैं? ये सब हम आपको अपने इस वीडियो में बताने जा रहे हैं। आखिर तक इस वीडियो को जरूर देखिएगा। मायावती को लेकर आज हम बातचीत कर रहे हैं, चर्चा कर रहे हैं। दोस्तों, मायावती यूपी में चुनाव प्रचार में उतरने जा रही हैं, लेकिन उससे पहले आ, पार्टी का slogan बदल दिया गया है। जी हां, रणनीति बदल दी गई है। मायावती के चुनाव प्रचार में उतरने से ठीक पहले बीएसपी का slogan बदल दिया गया है। दरअसल दोस्तों, बीएसपी की ओर से एक प्रेस नोट जारी किया गया था, उसमें बहुजन हिताय बहुजन सुखाय slogan का इस्तेमाल किया गया था, जो कि पहले जो चुनाव हुए हैं उनमें पोस्टर्स में हमने देखा था सर्वजन हिताय सर्वजन सुखाय लिखा हुआ था, लेकिन अब यह slogan बदल दिया गया है। इस slogan की जगह सर्वजन हिताय सर्वजन सुखाय की जगह बहुजन सुखाय और लिखा गया है, बहुजन हिताय बहुजन सुखाय लिखा गया है। तो इस slogan के साथ, इस नारे के साथ बीएसपी सुप्रीमो मायावती इस चुनाव में जा रही हैं। पार्टी इस बार अपने खोए जनाधार को वापस पाने की पूरी कोशिश कर रही है। पुराने समीकरण को, पुराने समीकरण को दोबारा यहां पर उस पर लौटती दिखाई दे रही है, तो दोबारा उन समीकरणों को साधते हुए दिखाई दे रही है मायावती। अब क्या इस slogan के साथ बीएसपी इस चुनाव में कोई उलटफेर करने जा रही है? इस बात का जवाब दोस्तों आप भी हमें दीजिएगा कमेंट बॉक्स में कर, कमेंट करके इसका विश्लेषण आप भी कीजिएगा। दोस्तों, अब बात करते हैं मायावती के चुनाव प्रचार की। क्या रणनीति है मायावती की चुनाव प्रचार को लेकर? मायावती ने दोस्तों प्रचार की कमान अभी तक अपने भतीजे आकाश आनंद को दे रखी थी, जो कि लगातार चुनाव प्रचार कर भी रहे हैं। मथुरा पहुंचे, नगीना पहुंचे, लगातार लोगों से बातचीत कर रहे हैं। लेकिन अब मायावती खुद ग्राउंड पर उतरने जा रही हैं, खुद चुनाव प्रचार की कमान अपने हाथों में लेने जा रही हैं। दस दिन दोस्तों, दस दिन और दस रैलियां, ताबड़तोड़ रैलियां करने जा रही हैं मायावती। खबर यह है दोस्तों कि मायावती पश्चिमी उत्तर प्रदेश में एक के बाद एक कई रैलियां करने जा रही हैं। चौदह अप्रैल से चौदह अप्रैल से मायावती अपने चुनाव प्रचार की शुरुआत करने जा रही हैं, जो कि तेईस अप्रैल तक चलेगी। तो ये पूरा प्लान है। अभी हम आपको बताएंगे कि हर एक तारीख को कि कहां-कहां मायावती किस-किस क्षेत्र में रहेंगी, किस-किस लोकसभा सीट पर चुनाव प्रचार करेंगी अपने प्रत्याशियों के लिए। तो चौदह अप्रैल से इस अभियान की शुरुआत हो रही है, रैलियों की शुरुआत हो रही है, चुनाव प्रचार की शुरुआत हो रही है। मायावती चुनाव प्रचार करेंगी और तेईस अप्रैल तक यह अभियान चलेगा पहले फेज में।
पहले चरण में दोस्तों आठ लोकसभा सीटों पर पश्चिमी उत्तर प्रदेश की मतदान होना है। इस दौरान मायावती 12 लोकसभा सीटों को कवर करने जा रही हैं। जो 14 से 23 तक वो रैलियां करेंगी उसमें 12 लोकसभा सीटें ऐसी हैं जिनको कवर किया जाएगा मायावती की तरफ से। 14 अप्रैल को मायावती मुजफ्फरनगर और सहारनपुर में रैली करने जा रही हैं। जी हां, 14 तारीख को वो मुजफ्फरनगर रहेंगी और सहारनपुर रहेंगी। वहीं 15 अप्रैल की अगर हम बात करें तो रामपुर और मुरादाबाद को कवर करेंगी मायावती। रामपुर और मुरादाबाद में जनसभा करेंगी, रैली करेंगी। 16 अप्रैल को 16 अप्रैल को बिजनौर और नगीना लोकसभा सीटों पर प्रचार प्रसार किया जाएगा, मायावती की तरफ से रैलियां की जाएंगी। इसके बाद 21 अप्रैल आता है दोस्तों। 21 अप्रैल को गाजियाबाद के मुरादनगर में जनसभा करने का कार्यक्रम रखा गया है और अमरोहा में उसी दिन यानी कि 21 अप्रैल को अमरोहा में भी रैली करेंगी मायावती। इसके बाद दोस्तों 22 अप्रैल को सिकंदराबाद में जनसभा करने का कार्यक्रम रखा गया है और उसके बाद 23 अप्रैल आता है। 23 अप्रैल को मेरठ में चुनावी रैली करने जा रही हैं मायावती। दोस्तों साल 2019 में अगर हम बात करें पिछले लोकसभा चुनाव की, 2024 से पहले 2019 में लोकसभा चुनाव हुआ था तो बीएसपी ने सहारनपुर, बिजनौर, अमरोहा और नगीना लोकसभा सीट पर जीत दर्ज की थी। लेकिन उस वक्त समाजवादी पार्टी के साथ मायावती का गठबंधन था, तब उसके बाद ये ये सीटें जीतकर आई थी मायावती। अब दोस्तों आठ लोकसभा सीटें हैं। पहले चरण में जो मतदान हो रहे हैं जहां जहां वो सीटें हैं सहारनपुर, कैराना, मुजफ्फरनगर, बिजनौर, नगीना, मुरादाबाद, रामपुर और पीलीभीत। ये आठ लोकसभा सीटें हैं जहां पर मतदान हो रहा है। कौन कौन से वो प्रत्याशी हैं जो कि बीएसपी की ओर से उतारे गए हैं, उन प्रत्याशियों के बारे में हम आपको बताने जा रहे हैं। बताइएगा कितने जिताऊ प्रत्याशी हैं ये। सहारनपुर की अगर हम बात करते हैं तो माजिद अली को चुनावी मैदान में उतारा है बीएसपी सुप्रीमो मायावती ने। कैराना की बात करें तो श्रीपाल सिंह को यहां से चुनाव में उतारा गया है। मुजफ्फरनगर तीसरी लोकसभा सीट मुजफ्फरनगर से दारा सिंह प्रजापति चुनावी मैदान में है। और बिजनौर की अगर हम बात करते हैं तो चौधरी बीजेंद्र सिंह को चुनावी मैदान में उतारा गया है। पांचवी लोकसभा सीट है दोस्तों नगीना, नगीना जो कि सुरेंद्र पाल सिंह बीएसपी के टिकट पर ताल ठोक रहे हैं। मुरादाबाद, मुरादाबाद की बात करें तो इरफान, इरफान सैफी, इरफान सैफी को चुनावी मैदान में उतारा है। रामपुर लोकसभा सीट से जीशान खां को यहां से मैदान में उतारा है बीएसपी सुप्रीमो मायावती ने। पीलीभीत की अगर हम बात करते हैं दोस्तों तो अनीस अहमद खां फूल बाबू को चुनावी मैदान में उतारा है मायावती ने। अब ये कितने जिताऊ प्रत्याशी हैं इसका अंदाजा आप खुद लगाइए और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें जरूर बताइए। पहली खबर दोस्तों ये है कि यहां पर slogan बदला गया है, सर्वजन हिताय सर्वजन सुखाय की जगह बहुजन हिताय बहुजन सुखाय का नारा दिया गया है। उसके बाद द-, दस दिन में ताबड़तोड़ रैलियां करने जा रही हैं मायावती। और उसके बाद अगर हम बात करें तो पूरे पश्चिमी उत्तर प्रदेश में 12 लोकसभा सीटें हैं जिनको कवर करेंगी मायावती और इसके बाद जो 8 सीटें हैं वहां वहां पर फोकस किया जा रहा है। तो मायावती बीएसपी का जो पूरा प्लान है वो हमने आपको बताने की कोशिश की है दोस्तों। बहुत शुक्रिया।